And that's out. Yes, it's all over this time. Lost his nerve in the end, did Michael Holding. 140 all out, West Indies. Immense ovation here for Kapil Dev to receive the trophy.
Lord's cricket मैदान में जब Kapil Dev ने विश्व कप जीता तो पूरा देश पहली बार क्रिकेट विश्व कप जीतने का जश्न मनाता नजर आया। लेकिन तत्कालीन BCCI अध्यक्ष और इंदिरा गांधी कैबिनेट के शक्तिशाली मंत्रियों में से एक स्वर्गीय एनकेपी साल्वे एक अलग कारण से बहुत चिंतित थे। ये जगमोहन डालमिया का व्यावसायिक कौशल था जिन्होंने क्रिकेट को एक इंडस्ट्री में बदल दिया। लेकिन 80 के दशक की शुरुआत में क्रिकेट का आर्थिक उदारीकरण कुछ लोगों के लिए सिर्फ एक सपना था। BCCI भारतीय टीम को पर्याप्त धनराशि देकर बधाई देने और विश्व कप जीतने की जीत का जश्न मनाने की योजना बना रहा था, लेकिन उन दिनों BCCI के पास बहुत कम फंड्स हुआ करता था, जिसके कारण BCCI क्रिकेटरों को अलाउंस के रूप में बहुत कम भुगतान भी करती थी। साल्वे जी को समाधान के लिए BCCI के तत्कालीन प्रशासक और सचिन तेंदुलकर को अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में लाने वाले राज सिंह डूंगरपुर की ओर रुख करना पड़ा, ताकि ऐसी अचीवमेंट के लिए खिलाड़ियों को उचित पुरस्कार दिया जा सके। राज भाई, जैसा कि डूंगरपुर को भारतीय क्रिकेट सर्कल में जाना जाता था, ने फैसला किया कि एकमात्र तरीका अपनी करीबी दोस्त और देश के सबसे बड़े क्रिकेट प्रशंसकों में से एक Lata Mangeshkar से राष्ट्रीय राजधानी के जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में एक Pro Bono Concert करने का अनुरोध करना है, और अगर वह सहमत हो गई तो यह एक यादगार शाम बनकर रह जाएगी। जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम खचाखच भरा हुआ था, क्योंकि लता जी ने BCCI से एक भी पैसा लिए बिना लगभग दो घंटे का एक खूबसूरत कार्यक्रम किया था। इस कार्यक्रम ने यह सुनिश्चित किया कि BCCI ने पर्याप्त धन एकत्र किया और भारतीय क्रिकेट टीम के चौदह सदस्यों में से प्रत्येक को नकद पुरस्कार के रूप में एक लाख रुपए मिले, जो उन दिनों काफी अच्छी रकम थी। संगीत निर्देशक हृदयनाथ मंगेशकर के संगीत में प्रसिद्ध गीतकार इंदिवर द्वारा एक विशेष गीत लिखा गया था, जिसे Lata Mangeshkar ने बड़ी संख्या में दर्शकों के सामने गाया और इस कार्यक्रम को यादगार बना दिया। लेकिन असल में जिस चीज ने इस कार्यक्रम को ऐतिहासिक बनाया वह था उस गाने का कोरस। जी हां, अभी आपने जो कोरस सुना वो कोई प्रोफेशनल आर्टिस्ट नहीं थे, बल्कि वो भारतीय क्रिकेट टीम के प्रोफेशनल Cricketers थे। भारतीय क्रिकेट टीम के पूरे चौदह सदस्यों ने Lata Mangeshkar के साथ कोरस में भाग लिया था, जिन्होंने एक साथ गाया भारत विश्व विजेता।
संघ है विश्व विजेता, अपना संघ है विश्व विजेता। दिशा में विजय मिले हमें, का बल है देता। भारत विश्व विजेता, अपना भारत विश्व विजेता।
BCCI के ऑर्गेनाइजर्स ये कभी नहीं भूला कि कैसे लता जी ने जेंटलमैन गेम के प्रति अपने बिना शर्त प्रेम के कारण भारतीय क्रिकेट बोर्ड को शर्मिंदगी से बचाया था। सम्मान के प्रतीक के रूप में BCCI ने उनकी मृत्यु तक किसी भी भारतीय स्टेडियम में जहां भारत ने एक अंतर्राष्ट्रीय मैच खेला था, दो कॉम्प्लीमेंट्री वीआईपी टिकट आवंटित रखे। Lata Mangeshkar और उनके भाई दोनों वास्तव में क्रिकेट प्रशंसक थे और Lata Mangeshkar 70 और 80 के दशक में सीसीआई स्टेडियम और बाद में वानखेड़े स्टेडियम में एक रेगुलर विजिटर थीं। लता जी और उनके भाई संगीतकार हृदयनाथ मंगेशकर ब्रेबॉर्न स्टेडियम में आयोजित टेस्ट मैचों के नियमित दर्शक थे। बाद में 70 के दशक के दौरान लता जी इतने व्यस्त रिकॉर्डिंग कार्यक्रम के बावजूद भी शायद ही कोई क्रिकेट मैच मिस करती थीं। लता जी सुनील गावस्कर, दिलीप वेंगसरकर और सचिन तेंदुलकर जैसे कुछ क्रिकेटरों के बहुत करीब थीं, जो उनके बारे में अद्वितीय विनम्रता और मां जैसे सम्मान के साथ बात करते थे। तेंदुलकर अक्सर कहते थे कि उन्हें Lata Mangeshkar में मां सरस्वती दिखती हैं। यह इतना दुखद और मार्मिक है कि भारत की स्वर कोकिला कही जाने वाली Lata Mangeshkar का दुर्भाग्य से सरस्वती पूजा के ठीक एक दिन बाद मल्टीपल ऑर्गन फेल्योर के कारण हम सभी को हमेशा के लिए छोड़कर चली गईं। प्रिय दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। हमें उम्मीद है कि आपको इस वीडियो की जानकारी पसंद आई होगी। कृपया अपनी बहुमूल्य राय कमेंट करें और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। हम जल्द ही एक और दिलचस्प एपिसोड के साथ वापस आएंगे, इसलिए कोई भी अपडेट मिस न करने के लिए Janta Talkies को आज ही सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।